नमस्कार, मैं हो ससी, आए जर्खन की टोप 25 परमुख खबर जानते हैं JSAC में 8 साल में 4 बार आवेधन फिर भी नहीं हो पा रही परिक्षा जर्खन सरकार पिछले 8 साल से असनातक अस्तरिय परत्योगता परिक्षा नहीं करा पा रही है इसकी वज़ा से यहां के अभियार्थी काफी परिसान है बता दे असनातक अस्तरिय परत्योगता परिक्षा आयोजित करने में जूटी जर्खन करम चरी चैन आयोग पिछले 8 वर्षों से इसमें सफल नहीं हो पा रही इतना ही नहीं बीते इन वर्षों में आयोग के द्वारा चार चार बार अभियार्थियों से आवेदन मांगे जा चुके है ऐसे में 2023 के जून महिने में निकाले के बिग्यापन की संभावित परिक्षा थी जो पहले में 15 और 16 अक्टूबर को निधायट की गई थी उसे एक बार फिर अस्थागित करते हुए 16 अदिसंबर और 17 अदिसंबर कर दिया गया है इस परिक्षा में सामिल होने के लिए तैयारी करने में जूटे बिद्वार्थियों का मनना है कि आयोग छात्रों के भवित से के साथ खिलवार कर रहा है तैयारी में जूटे चात्र चंदन कुमार कहते हैं कि असना तक अस्तर ये बिभीन पदों के लिए होने वाली इस परिक्षा के लिए 2015 से आवेदन मांगवाए जा रहे हैं लेकिन अब तक 4 बार आवेदन भरे जाने के बाद भी परिक्षा नहीं हो पाई है कुछ इसी तरह चात्र भी कहते हैं कि सरकार और आयोग की मनसा ही नहीं है कि यहां कि लोगों को नवकरी मिल सके जारखन में 2,000 के 90 परतिसत नोट बैंकों में लोटे जारखन में 2,000 के 90 फिश्दी नोट बैंकों में लोट गए हैं मिली जनकारी के मुताबिक राजे में 2000 के 40,000 कड़ोर रूपाय के नोट चलन में थे जिन में 36,000 कड़ोर रूपाय बैंकों में वापस आ चुके है वहीं 10 फिजदी नोट अब भी बाजार में मुझूद है जबकि अगर राश्ट्री अवसत की बात करे तो RBI के ताजा आकड़ों के अनुसार 96,000 फिजदी नोट बैंकों में जमा किये जा चुके है यानि इन नोटों की वापसी में राज्य राश्ट्री अवसत से पीछे चल रहा है हलाकि अब बैंकों में नोटों की जमा बदली की तीथी को आगे बढ़ाती आ गया है अब लोग 7 अक्टूबर तक बैंक में ने जमा करा सकते हैं 15 नोवंबर से पहले वन पटा देने का निर्देश DC रांची DC ने सन्निवार को अभुआ बीर दिसोम अभियान के तहत ग्राम सभा आयोजीत करने से समिक्छा बैठाक में समीतियों के पुर्ण गठन एवां वन अधिकार पट्टा बित्रन से सम्मधित पता दिकारियों को कई दिशाने देश दिये उन्होंने पता दिकारियों से कहा है कि पंचायत चुनाओ के बाद वन अधिकार अधिनियम 2006 में नीद प्रधानों के तहत ग्राम अस्तर पर वन अधिकार समिति अनुमंडल अस्तरिय वन अधिकार समिति और जिला अस्तरिय वन अधिकार समिति का जल्द से जल्द पुर्ण गठन करे साथ ही टेबल वर्क और पेपर वर्क भी पूरा करे उपायुकत राहुल कुमार सिन्हान ने समनाने पलोग एज धितकक्ष में वीडियो कन्फेसिंग के जरिये की इस बैठाक में पता दिकारियों से कहा है की योग ये आवेदनों की छान बिनकर लंबित आवेदनो का 100 समय निप्टारा करे साथ ही सभी परिकिरया को पुरा करते हुए योग ये लोगों को पंद्रह नौमबर से पहले वन पट्टा देना सुनेशचीत करे आकलन परिक्षा पास पाराशिक्षकों की मांग तेज जारखन के पाराशिक्षकों ने वेतन मांग की मांग तेज कर दी है आकलन परिक्षा में 75 फिश्दी पाराशिक्षकों के पास होने के बाद उनका मनोबल काफी बढ़ा हुआ है बता दे आकलन परिक्षा पास करने के बाद पाराश सिख्षकों ने एक बार फिर बेतन मान की मांगतेज कर दी है सहायक अध्यापक संग ने जैक की ओर से जारी प्रथम आकलन परिक्षा में 75 फिजदी पास पारसिक्षको के पास होने पर खुशी जताते हुए कहा है कि यह परमानित हो गया है कि सहायक अध्यापक योग यहां है और सभी मानकों को पुड़ा करते हैं सरकार ने पहले सार्टिफिकेट वेरिफिकेशन कराया फिर आकलन परिक्षा ली है और उनके परिणाम भी अब सामने आ गया है ऐसे में इन पारसिसको को वेतनमान दिया जाए जारखन में 6 अक्टूबर तक होगी तेज वर्षा राय धानी में सनीवार की साम जमा जम बर्षा से मौसम सुहाना हो गया मौसम विभाग के अनसार पूरे जारखन में 6 अक्टूबर तक वर्षा होगी इसे लेकर मौसम विभाग ने 3 अक्टूबर तक एलो अलर्ट जारी क गया है वहीं 4-6 अक्टूबर को भी वर्षा की संभावना बताई है वर्षा के असर जार्खन समेद पच्छिम मंगार और ओडिसा में भी देखने को मिलेगा बतादे इस वर्षा से तापमान में भी 4-5 डिगरी तक गिरावट की संभावना है इसी भी सनी वर्षाम को होने की संभावना जताई है खतियान अधारित असनियता हैसिल करके रहेंगे सुदेश महतो आईसू पार्टी के केंद्री अध्यक सुदेश कुमार महतो ने कहा है कि खतियान अधारित असनियता निती जार्खन के मुलवासियों एवं अधिवासियों की सिर्फ एक मांग प तब तक इमांदारी से लड़ते रहेंगे जब तक इसे हासिल नहीं कर लेते इसके लिए राज के युवाओ को यदि सीर पर कफन बांध कर भी निकलना पड़े तो हम सभी निकलेंगे सुदेश महतों ने कहा आएकी स्वर्गे बिन्वत भी हारी महतों सही निर्मल महतों के बलिदान को ब्यर्थ नहीं होने देंगे पुरवजों नोए इसके लिए अपनी जाने दी है और अब इसे हासिल करना हमारी जीद है जारखन में डेंगू का कहर 2023 में 1534 नए केस मिले जारखन में डेंगू के बढ़ते मरीजों की संख्या ने पिछले चार साल का रिकोर्ड तोर दिया है इस साल अब तक मिले मरीजों का आकड़ा डेड़ हजार को पार कर गया है बता जेर राज्य में सुक्रवार को भी डेंगू के 41 नहीं मिले हैं वहीं इसमें अकेले 29 मरीज पूर्वी सिम्भूम से मिले इसके अलावा चातरा में 7, पांकुड में 5, धनबाद में 4, दूमका में 3, सिम्डेगा में 2 तथा हजारी बाग में 1 मरीज मिले हैं राज में इस साल जन्वारी से अब तक डेंगू के 534 तथा चिकनगूनिया के 240 मरीज मिल चुके हैं हलाकि राहत की बात या है कि इस सब्ता डेंगू के दैनिक मामल में थोड़ी कमी आई है राज मलेरिय पता अधिकारी डाक्टर बिंदर कुमार ने कहा है कि राज में अब यह बिमारी घट रही है पहले दैनिक मामले 50 अधिक मिल रहे थे अब इस से कम मरीज मिल रहे हैं और चिकनगूनिया का भी सुक्रवार को कोई केस नहीं मिला है ज्यारखन में खुलेगा बैदिक स्कूल राज भर के मंदीरों में सेवा कर रहे पुजारियों को ज्यारखन राज हिंदु धर्मिक बोड ने बड़ा तोफा दिया है अब पुजारियों को इलाज के लिए सोचना नहीं पड़ेगा बोड के द्वारा पुजारियों को पांच लाख रुपए के स्वास्त भीमा कराया जाएगा बोड के अध्यक जैसंकर पाठक के अध्यक्ता में सुक्रवार को हीनु इस्थीत कर्याले में होई तीसरी पाठक में तिन प्रस्ताव पास किये गए जिसमें बैदिक इस्कूल के स्थापना एवं पुरो में तीन मंदिरों में गठी कमिटी पर अमती मुहर लगाई गई बोड के सबसे राके सिनह ने कहा है कि जारखन में एक भी बैदिक इस्कूल नहीं है इस बात को ध्यान में रखते हुए युवाओ को सनातन धर्म के बारे में जनकारी देने पुजापाट और कर्मकार्ण की सिक्षा देने के उदेल से वैदिक इस्कूल अवस्यक है प्रारम में इसका संचालन रांची देवघर्व दुमका में होगा इस्कूल की छमता सव सव छात्रों की होगी IIT ISM के छात्रों से रूबरू हुए सूपरस्टार अक्षय कुमार मिशन रानी गंज दा ग्रेट भारत रेस्क्यू फिल्म IIT ISM के 1965 बैच के माइनिंग इंजिनियरिंग के छात्र रहे जस्वन्द सिंग गिल की बाहुदरी यवं सूजबूस की कहानिया बया करती है बता दे सूपरस्टार अक्षय कुमार की या फिल्म 6 अक्टूबर को रिलीज हो रही है हाल ही में इंजिनियर्स डे के असर पर अक्षय कुमार ने अपने इस्टाग्राम पर ISM के सामने खड़े जस्वन्द सिंग गिल की तश्वीर पोस्ट की थी एक बार फिर से IIT ISM चार्चा में है अक्षय कुमार लंदन से बेवकाष्ट के जरिये IIT ISM के छात्रों और प्रोफेसर से रूबरू हुए है सबसे पहले हाथ जोड़का सभी को नमस्कार किया है जारखन के विश्व विद्यालेव कोलेजों में महिला सुरक्षा के लिए गाइडलाइन जारी जारखन के विश्व विद्यालेव कोलेजों सहीत उच सिक्षन संस्थानों में चात्राओं सहीत महिला सिक्ष को अधिकारियों वकरमचारियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए उच्वतक्निकी सिक्षा विभागने गाइडलाइन तयार की है इसके तहस सभी विश्विद्यालेव कॉलेजों में महिला सिकुरिटी गाड की वेवस्ता करनी होगी छात्राओं और महिला करमियों को कैमपस में फोटो पहचान पत्र पहनना होगा विद्यार्थियों वकरमियों के लिए बायोमेट्रिक अटेंडेंस भी जरूरी होगा वही केंपस में किसी विजिटर के आने पर उनकी पहचान और आने जाने की जनकाई राइस्टर में धर्ज करानी होगी इमर्जेंसी नोटिस ततकाल प्रसारित करने के लिए सिस्टम डेवलप करना होगा छात्राओं महिला सिक्षकों वह कर्मियों के लिए अलग-अलग स्वक्ष वह पानी सहित बात्रूम वह पीने के पानी की विवस्था करनी होगी पूलिस इंस्पेक्टर का रीडर 5000 रिस्वत लेते आरेश्ट गिरीडी जीले के बेंगाबाद थाना में इंस्पेक्टर के रीडर की जिम्यदारी सम्हाल रहे सिपाही दीपक कुमार को ACB धनबाद की टीम ने सनीवार की देर साम को 5-6 रुपई रिस्वत लेते रंगे हाथ धर दबोचा है दीपक कुमार को रिस्वत की रकम देने एक महिला वा एक युवक बुलेट से थाने पहुंचे थे ACB के हाथ लगते ही दीपक कुमार की तबियत पिगड़ गई है इस्थिती को देखते हुए पांच गाड़ी से आई ACB की टीम भी परिस्थान हो गई ACB की टीम उसे इलाज के लिए बेगा बांध के सरकारी अस्पताल ले गई प्रात्मिक उपचार के बाद दीपक को गीड़ी सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया है पीतरों को तरपन देने साहेव गंज गंगा घाट पहुंच रहे लोग पितरपक्ष सुरू होते ही जारखन के एक मात्रजीला साहेव गंज से प्रवाहित होने वाली गंगा नदी के घाट पर लोग अपने अपने पीतरों को तरपन दे रहे हैं साहेव गंज के नर्मेदेश्वर सीधी घाट पर पुरोहितों के माध्यम से पितरू तरपन कारे कराया जा रहा है वही राजमहल उत्तर वाहिनी गंगा घाट सुरेदेव घाट में पुरोहितों के माध्यम से पितरों का तरपन किया जा रहा है पुरहितों के मुताबिक हिंदु धर में गंगा नदी के तर्ट पर पित्रू पक्ष करने कभी से समहत्व है साहवगन जीला के अलावा संथाल परगनाग विभीन जीला सहित अने इलाकों के लोग भी पित्रू तर्पन के लिए गंगा घाट पहुँच रहे हैं नीजी दुसमानी के लिए नहीं कर सकते SC-ST Act का इस्तेमाल जारखन हाई कोट ने एक याचिका पर सुनवाई करते हुए SC-ST Act के तहत धर्ज किये गए मामले को रद कर दिया है आदालत ने अपने आदेश में कहा है कि SC-ST अधिनियम का BCS कानून समाज के हासिये पर रखने वाले वर्ग के हितों की रक्षा के लिए बनाया गया है इसका इस्तेमाल बदला निकालने और हिसाब किताब बरकरार करने के साधन के रूप में नहीं किया जा सकता यह मामला जमीन बिवाद से समांदी था और बिवाद जमीन को लेकर हुआ था जाती सुतक सब्द का इस्तेमाल करने के लिए नहीं जस्टिस गौतम कुमार चौधरी के अदालत ने नयन परकास सिंग, हरेंदर सिंग और गनेश परसाद सिंग की अज का पर सुनवाई करते हुए अरिन देश दिया है बाबा धाम में केदार नाथ मंदीर की थीम पर बनेगा पूजा पंडाल देवगर कास्टर टाउन स्थीत बिहारी लाल चक्रवर्ती रोड में जय हिंद कल्ब द्वारा पूजा का पचासवा साल सेलिबरेट किया जा रहा है समीती इस पार पूजा पंडाल को लेकर काफी तयारी कर रही है यहां का पंडाल केदार नाथ मंदीर की थीम पर होगा पूजा पंडाल में माता की परतिमा स्थापित करने के साथ साथ यहां आने वाले सरधालूओं के लिए सभी ज्योतिस लिंक के दर्शन की भी विवस्ता की जा रही है पूजा समीतित द्वरा सप्तमी अश्टमी यह नौमी को दर्शन करने आई भक्तों के बीच पर साथ यहां करने की बेवस्ता की जाएगी सप्तमी के दीन खिचली अश्टमी को पुलाव यह नौमी को तेहरी का भोग बित्रित किया जाएगा जार्खन कॉंग्रेस की बैठक सभाचेत्र में पार्टी जल्द जीला संजोजक नुक्त करेगी जो दल और इंडिया दलों के बिच बेहतर समाजन से अस्थापित करने में सहायक होंगे धन्यवाद